Hello everyone, welcome to Ramanujan school of studies zero to infinity. ये क्लास टेंथ का term-2 का social studies का geography पार्ट का manufacturing industry chapter number six है, जिसका ये फिफ्थ लेक्चर है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है term-2 के हिसाब से, क्योंकि इसमें से मैप, थ्योरी, सभी चीज़ों के question, long and short questions बन के आएंगे। और term-2 में क्योंकि बेसिकली दो ही मेन चैप्टर्स हैं जिसकी थ्योरी आ रही है, तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है उस हिसाब से। तो हमने इसके ऑलरेडी चार लेक्चर बना लिए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आपको अच्छे से चैप्टर को समझना है क्योंकि एग्ज़ाम्स में ये आने वाला है, और इसको अच्छे से समझने के लिए आपको पहले के लेक्चर भी देखने बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आ, इस लेक्चर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। सी here, first हम पढ़ेंगे industrial pollution and its type, control of environmental degradation, proactive approach adopted by the NTPC for preventing natural environment and resource. तो स्टार्ट करते हैं first topic, industrial pollution and its type. Pollution क्या है? पॉल्यूशन मतलब कोई भी चीज़ को गंदा करना, किसी भी चीज़ को, चाहे आप हवा को कर रहे हैं, पानी को कर रहे हैं, मिट्टी को कर रहे हैं, या नॉइस, बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है, that is called noise pollution. तो इंडस्ट्री इस पॉल्यूशन में कैसे भागीदार है, कैसे पॉल्यूशन जो बढ़ रहा है उसमें इंडस्ट्री इसका कहाँ पे रोल है, कैसे इंडस्ट्रीज पॉल्यूशन बढ़ा रही हैं, तो हम उनके बारे में पढ़ेंगे, वो चीज़ें देखेंगे। सी here, air pollution. तो air pollution कैसे होता है? जो भी इंडस्ट्रीज से जितनी भी एयर्स, स्मोक, धुआं निकलता है, वो सारा क्या होता है, हमारी एयर में मिल के उसको पॉल्यूटेड करता है। जितने जो भी केमिकल या कोई भी फैक्ट्रीज में से केमिकल बर्न होता है और धुआं निकलता है, जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, जो भी चीज़ें निकलती है, डस्ट निकलता है, धुएं के साथ डस्ट निकलता है, वो सारी चीज़ें क्या होती है, एयर में मिलके एयर को पॉल्यूटेड करती हैं। नेक्स्ट है water pollution. Water pollution क्या कैसे होता है? जो भी वाटर ट्रीटमेंट होता है, मतलब जो भी पानी जो भी सामान, अगर कोई भी चीज़ बन रही है किसी भी इंडस्ट्री में और वहाँ पे पानी यूज़ हो रहा है, तो वो पानी अगर वो गंदा हो रहा है तो वो पानी क्या करते हैं, सारा क्या नालियों के थ्रू वो नदियों में सीवरेज कर देते हैं या निकाल देते हैं। तो वो उससे क्या होता है, नदियाँ पॉल्यूटेड होती हैं। जितनी भी रिवर्स है, मेन पॉल्यूशन का कारण इंडस्ट्रीज़ का गार्बेज ही है। इंडस्ट्रीज़ का जो भी कचरा है वो सारा नाली के थ्रू या किसी भी थ्रू वजह से पानी में जाके मिलता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है main water water pollutant are dyes, detergent, acid, salt, heavy metals, pesticides, fertiliser, chemical, carbon, plastics, rubber, ये सारी चीज़ें जो भी कचरा बन के निकलती है इंडस्ट्री से वो कहाँ जाती है, वाटर में वेस्ट उसको डंप किया जाता है। तो ये industrial pollution का कारण है। नेक्स्ट है नॉइस पॉल्यूशन। बड़ी बड़ी मशीनरीज यूज़ होती है इंडस्ट्री में, बहुत बड़ी बड़ी मशीनरी, जनरेटर, कंप्रेशर मशीन्स और बहुत सारी बहुत बड़े बड़े एग्जॉस्ट फैंस वगैरह यूज़ होते हैं, जिससे क्या होता है बहुत ज़्यादा नॉइस होता है। फैक्ट्री के आसपास के एरिया में इतना नॉइसी होता है कि आज जल्दी से लोग रहना पसंद नहीं करते हैं। जो लोग आसपास के एरिया में रह रहे होते हैं बहुत सारे प्रॉब्लम्स, हेल्थ इश्यूज क्रिएट होते हैं, जैसे बीपी की प्रॉब्लम हो गई या मेंटली डिप्रेशन वगैरह, बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। नेक्स्ट है land pollution. सी है जैसे water pollution होता है वैसे ही land pollution होता है। मतलब बहुत सारा कचरा क्या होता है, जो वाटर से रिलेटेड कचरा होता है उसको तो नदियों में डंप कर दिया जाता है, बट जो सूखा कचरा होता है, जो गार्बेज होता है, उन सबको डंपिंग यार्ड, मतलब लैंड पे ही किसी जगह पे डंपिंग यार्ड बना दिया जाता है। जैसे ग्लास है, पेपर है, प्लास्टिक पेपर्स हैं, बहुत सारे ऐसे केमिकल हैं जो वाटर में डिज़ोल्व नहीं होते, पैकेट्स होते हैं, पैकेजिंग मटेरियल होता है, वो सारा क्या करते हैं डंप यार्ड में फेंकते हैं या एक पर्टिकुलर एरिया को ही डंप यार्ड बना दिया जाता है। तो ये land pollution का कारण है। नेक्स्ट है thermal pollution. Thermal pollution का मतलब यहाँ पे है जो भी वेस्ट, धुआं या ये कह लो स्मोक वगैरह जो पावर प्लांट्स हमारे लगाए गए हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट है जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी निकलती है, या फिर हम बहुत बड़े बड़े परमाणु परीक्षण करते हैं, न्यूक्लियर वेपन का परीक्षण करते हैं, उसकी वजह से जो भी डिस्टरबेंस होती है, जो भी पॉल्यूशन क्रिएट होता है, उसको thermal pollution कहते हैं। और ये सबसे डेंजरस है ह्यूमैनिटी के लिए। इसकी वजह से बहुत सारी बड़ी बड़ी बीमारियां जो बहुत ज़्यादा फैल रही हैं, वह कैंसर या जो बर्थ से रिलेटेड बीमारियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा फैलती हैं thermal pollution से। नेक्स्ट है हमारा topic control of environmental degradation. हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं ये सारे जो पॉल्यूशन होता है जिससे हमारा इन्वायरमेंट डैमेज हो रहा है, उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले जो हमारा water pollution होता है या land pollution होता है, सबसे मेन जो भी वाटर वेस्ट है या जिसको हम लैंड पे फेंकते हैं या रिवर्स में जाते हैं, उन वाटर्स का ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए। मतलब उनको रिसाइकल करके रीयूज़ किया जाना चाहिए, पानी को, उन्हीं पानी को साफ़ करके दोबारा से रीयूज़ किया जाना चाहिए। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगते हैं बड़े बड़े, वो लगाने चाहिए।
उसके अलावा जो स्मोक निकलती है या जो धुआं वगैरह कार्बन निकलता है उसके लिए फ़िल्टर्स, फैब्रिक फ़िल्टर्स या स्क्रबर्स या बहुत सारे सेपरेटर्स, ऐसी चीज़ें यूज़ करनी चाहिए ताकि जो स्मोक है उसको भी कम से कम किया जाए या फिर फ़िल्टर किया जाए ताकि वो एयर को ज़्यादा पोल्यूटेड ना करें। या फिर स्मोक सबसे ज़्यादा अगर हम इंडस्ट्रीज़ में कोयला यूज़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा स्मोक होता है, तो कोयले की जगह पे ऑयल यूज़ किया जाए या फिर गैस यूज़ किया जाए ताकि कम से कम स्मोक हो। उसके अलावा मशीनरी या इक्विपमेंट जो हम यूज़ कर रहे हैं जो बहुत ज़्यादा नॉइज़ करती है उसे टाइम टू टाइम अपग्रेड करते रहें, उसका चेकिंग करवाते रहें ताकि उससे नॉइज़ पोल्यूशन ना हो या उसमें साइलेंसर वगैरह फिट करवाया जाए ताकि नॉइज़ पोल्यूशन कम से कम हो पाए। उसके बाद एक और टॉपिक है जो है proactive approach adopted by the National Thermal Power Corporation NTPC. National Power Thermal Corporation जो है वो एनटीपीसी की ही फुल फॉर्म है, for preserving the nature environment and resources. NTPC ने कौन से कुछ पॉइंट्स या कुछ बातों का ध्यान रखा है या अडॉप्ट किए हैं, कुछ चीज़ें की हैं जिससे कि नेचुरल इन्वायरमेंट और रिसोर्सेज को बचाया जा सकता है, प्रिजर्व करके रखा जाता है। तो देखते हैं क्या क्या है वो। फर्स्ट है optimum utilization and upgradation of equipment by adopting latest technique. सबसे पहली चीज़ है कि जो भी मशीनरी या इक्विपमेंट्स वो लोग यूज़ कर रहे हैं उसको टाइम टू टाइम अपग्रेड करते रहते हैं ताकि उससे ज़्यादा पॉल्यूशन या ज़्यादा इफ़ेक्ट या नॉइस ना हो। नेक्स्ट है minimising waste generation by maximise ash utilization. Waste ना जनरेट हो, मतलब जो वेस्टेज गार्बेज वगैरह जनरेट होती है वो कम से कम हो, उस आ, वो कम से कम कैसे होगी, उसको रीयूज़ और रिसाइकल करेंगे जब तब। नेक्स्ट है providing green belt for nourishing ecological balance. Green belt provide करने का मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा जो इंडस्ट्रियल एरिया है या जहाँ पे एनटीपीसी सेटअप है वहाँ पे पूरे आसपास के एरिया में ग्रीनरी, पेड़ पौधे लगाए जाएं ताकि जो भी पॉल्यूशन का इफ़ेक्ट है उसको कम किया जा सके। नेक्स्ट है reducing environmental pollution through ash pond management, ash water recycling system and liquid waste management. मतलब जो भी इन्वायरमेंट का पॉल्यूशन हो रहा है उसको pond management, water recycling system या लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट के थ्रू ये सारी चीज़ों को कम किया जा सके और कंट्रोल किया जा सके। नेक्स्ट है ecological monitoring review and online database management for all this power station. मतलब जो भी पावर स्टेशन है उसको ऑनलाइन डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू जोड़ा गया है ताकि ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली वर्क कर सके और सभी एक साथ एक बराबर वर्क कर सके। तो I hope कि आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया है। ये चैप्टर का थ्योरी के पर्पस पे ये लास्ट वीडियो है। इसके बाद एक और वीडियो रिलीज़ होगा जो मैप होगा। इस चैप्टर में जितने भी मैप हैं हम उस वीडियो में उसको पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें मैप भी थ्री और फोर मार्क्स का मैप भी आता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने सभी वीडियोस का लिंक जो दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपने वो सभी को रिव्यू करना है, सभी को देखना है। और आई होप कि आपका ये चैप्टर का जो भी डाउट है या जो भी प्रॉब्लम्स है वो सारी इस इन वीडियो से सॉर्ट आउट हो जाए। तो आई होप कि आपका पेपर बहुत अच्छे से जाए। Best of luck. Thanks for watching this. Please subscribe this channel and share more and more. Thank you. Have a nice day.